तो आज हम सीखने वाले हैं कैसे करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर अपने VMware के अंदर विंडोज़ 11 इंस्टॉल। तो बहुत ही आसान स्टेप है। इसके लिए आपको आपका सबसे पहले तो VMware workstation 16 अपने विंडोज़ 11 के अंदर इंस्टॉल करना होगा। एंड जो दूसरी चीज़ रिक्वायर्ड है यहाँ पे, मतलब जो ज़रूरत है वो यहाँ पे है कि आपका विंडोज़ 11 का आईएसओ फाइल आपको डाउनलोड करके रखना होगा। तो ये तो चीज़ें आपके लिए ज़रूरत है। और चलिए देखते हैं कैसे करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर विंडोज़ 11 का आईएसओ फाइल डाउनलोड। तो सबसे पहले अपने यहाँ पे कोई भी ब्राउज़र खोल लीजिए एंड वहाँ पे विंडोज़ 11 आईएसओ सर्च कर लीजिए। उसके बाद जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे W W dot Microsoft dot com वाला वेबसाइट है, तो इस वाले वेबसाइट को आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो इस वाले वेबसाइट को जैसे ही क्लिक करते हैं ये वाला यहाँ पे पेज खुल जाता है एंड इस वाले पेज पर जैसे कि देख पा रहे हैं ये वाला यूआरएल आना चाहिए। आते ही आप यहाँ पे अपना अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं एंड लॉगिन करने के बाद नो थैंक्स पे आप क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे, तो इसको नो थैंक्स कर देते हैं। उसके बाद आप जैसे कि नीचे नीचे जाओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा आ रहा है download Windows 11 disk image ISO। तो इसमें आपको चल सेलेक्ट कर लेना है अपना विंडोज़ 11, देन इसको करना है डाउनलोड पे क्लिक। डाउनलोड पे क्लिक करते हैं यहाँ पे लैंग्वेज पूछा जाएगा कि कौन सा लैंग्वेज आपको चूज़ करना है एंड यहाँ पे आपको जैसे कि देख रहे हैं लैंग्वेज पूछा जा रहा है, इसलिए आपको यहाँ पे कोई भी लैंग्वेज चूज़ करनी है। तो सपोज़ हम यहाँ पे कर लेते हैं इंग्लिश इंटरनेशनल, तो आप चाहे तो अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। यहाँ पे करते ही आपको कंफर्म करना पड़ेगा एंड कंफर्म के बाद आपको यहाँ पे 64 बिट डाउनलोड करके दिख जाएगा। तो इसको आपको प्रेस कर लेना है। प्रेस करते ही आपका यहाँ पे डाउनलोड ऑटोमेटिकली शुरू हो जाना चाहिए। जैसे कि हम देख पा रहे हैं नीचे हमारा 5.1 जीबी का यहाँ पे फाइल डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। आपका भी कुछ इस प्रकार से ही डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो एक बार आपका सपोज़ यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो चुका है एंड हम थोड़ा सा वीडियो स्किप कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा फाइल डाउनलोड हो चुका है। तो हमको यहाँ पे जाना है अपने वी एम वर्क स्टेशन पे, VMware workstation, and यहाँ पे क्रिएट न्यू वर्चुअल मशीन पे हमको क्लिक करना है। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं ये हमारा वर्क स्टेशन है VMware। तो यहाँ पे हमको क्लिक करना है create a new virtual machine. तो इसको क्लिक करने के बाद नीचे I will install the operating system later वाले पे आपको टिक लगाना है, हमें उसको सेलेक्ट करना है एंड उसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है। उसमें आपको माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ चूज़ करना पड़ेगा एंड माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ चूज़ करते ही आपको अपना यहाँ पे विंडोज़ टेन एक्स सिक्सटी फोर पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाएंगे, बट आपको एकदम टॉप वाला ही करना पड़ेगा क्योंकि हमारा विंडोज़ 11 है, लेटेस्ट वाला विंडोज़ है। तो उस पर हमको क्लिक करने के बाद अपने को कुछ नहीं करना है, सीधा अपने को नेक्स्ट प्रेस करना है। तो यहाँ पे अपना विंडोज़ 10 हो चुका है चूज़, उसके बाद हमको करना है अपना नेक्स्ट प्रेस। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं विंडोज़ 10 एंड यहाँ पे नीचे जो कि जैसे देख पा रहे हैं यहाँ पे विंडोज़ के लिए विंडोज़ 10 के बाद आपको नेक्स्ट प्रेस करना पड़ेगा।
तो चलिए नेक्स्ट प्रेस कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रेस करते ही आपको यहाँ पे जैसे देख पा रहे हो वर्चुअल मशीन जो है उसका नाम यहाँ पे देना पड़ेगा। विंडोज़ 11 इंस्टॉल करें तो विंडोज़ 11 नाम दे देते हैं एंड यहाँ पे हम सिक्सटी फोर को भी मिटा देते हैं। उसके बाद कहाँ पे आपको इंस्टॉल करना है वहाँ पे उसका लोकेशन आपको यहाँ पे देना पड़ता है। तो यहाँ पे आपको लोकेशन ब्राउज़ करनी पड़ेगी एंड यहाँ पे हम ब्राउज़ कर लेते हैं उसके लिए लोकेशन। तो कोई भी आप पर्टिकुलर फोल्डर या कुछ भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने विंडोज़ 11 नेक्स्ट के लिए अलग से बना रखी है फोल्डर एंड यहाँ पे हम कर लेते हैं इसको भी सिलेक्ट एंड नेक्स्ट। उसके बाद आपको यहाँ पे साइज़ देना पड़ेगा कितनी आपको डिस्क कैपेसिटी रखनी है। तो बाय डिफ़ॉल्ट 60 आ रही है, तो हम इसको कर लेते हैं 100, जिससे हमारा थोड़ा सा स्पेस बढ़ जाए। एंड उसके बाद split virtual disk into multiple files, इसको आप क्लिक कर लीजिएगा जिससे आपका थोड़ा सा अच्छा चले। तो ये करने के बाद आपको यहाँ पे करना है येस एंड फिनिश करना है। लास्ट में आप चाहे तो डायरेक्टली फिनिश पे कर सकते हैं डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे, या फिर आप चाहे तो अपने जो वर्चुअल मशीन के हार्डवेयर से वो भी चेंज कर सकते हैं। तो कस्टमाइज हार्डवेयर पे क्लिक कर लीजिएगा। कस्टमाइज हार्डवेयर पे क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपका खुल जाएगा मेमोरी एंड यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट टू जी बी है, आप चाहे तो मैक्स आउट भी कर सकते हैं। तो टू जी बी हमारे यहाँ पे रिकमेंडेड है, तो थोड़ा सा हम इसको ऊपर कर लेते हैं जिससे हमारा थोड़ा रैम बढ़ जाएगा एंड रैम बढ़ते ही हमारा थोड़ा सा स्मूथ चलेगा अपना वर्चुअल मशीन। तो आप चाहे तो इसको फोर जी बी भी रख सकते हैं या फिर एट जी बी या फिर थर्टी टू, आपकी मर्ज़ी, आपके पीसी के हिसाब से। मैक्सिमम जो यहाँ पे हमको देता है वो यहाँ पे twenty nine, twenty seven point nine G B है और तो हम यहाँ पे रख लेते हैं एट जी बी रख लेते हैं, ज़्यादा स्मूथ रहेगा I think eight G B में, तो इसलिए एट जी बी रख लेते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिखा गया जो कि मैक्सिमम यहाँ पे सपोर्ट करेगा। तो यहाँ पे प्रोसेसर है, कितने चूज़ कर सकते हैं आप कोई भी कोर्स, कितने प्रोसेसर्स हैं आपके। एंड उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हम देख पा रहे हैं ये भी आप यहाँ पे चूज़ करना पड़ेगा। ये अपना आई एस ओ फाइल है जो कि हमने डाउनलोड किया था, तो उसको हमको यहाँ पे चूज़ करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे ब्राउज़ कर लेते हैं उस आई एस ओ फाइल को जहाँ से हमने डाउनलोड करके सेव किया है। तो चूज़ करने के लिए आपको उसी फोल्डर में जाना पड़ेगा जहाँ पे आपका आई एस ओ फाइल है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारी आई एस ओ फाइल है, तो इसको हम चूज़ कर लेते हैं विंडोज़ 11 की डॉट I S O file. देखो एक्सटेंशन भी, इसको चूज़ करने के बाद इसको ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद बाकी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएगी। तो बाकी चीज़ें भी ऑप्शंस आपको दिख जाते हैं, बट ये आपकी मर्ज़ी, आपको अगर चेंज करना है तो कर सकते हो, अगर चाहे ना चेंज करो तो ज़्यादा बेटर है और ऐसे ही आप नेक्स्ट में जा सकते हैं। तो हम और कुछ नहीं करने वाले, सीधा हम क्लोज पे प्रेस कर लेते हैं एंड क्लोज पे प्रेस करने के बाद फिनिश पे क्लिक कर लेते हैं। तो जहाँ पे हम जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे विंडोज़ 11 का यहाँ पे शुरू हो चुका है एंड शुरू होने के बाद अपने को यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सीधा अपने को यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड प्ले वर्चुअल मशीन अपना शुरू करना है।
तो यहाँ पे हमारा वर्चुअल मशीन शुरू हो चुका है विंडोज़ 11 के लिए। तो अभी यहाँ पे स्क्रीन पे आएगा कि press any button to boot. तो बूट वाला यहाँ पे बूटिंग करेंगे तो यहाँ अभी तक आया नहीं है और यहाँ पे आ चुका है press any button boot from CD और डीवीडी। तो कोई भी बटन अपने को कीबोर्ड पर प्रेस कर लेना है जिससे अपना बूट वाला सिस्टम शुरू हो जाए। तो यहाँ पे कर लेते हैं प्रेस एंड यहाँ पे अपना विंडोज़ 11 का बूटिंग शुरू हो चुका है। अब यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी अपने को, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि यहाँ पे अपने को आ चुका है एक डायलॉग बॉक्स जिसमें आपको लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा, टाइम चूज़ करना पड़ेगा एंड कीबोर्ड इनपुट को। तो लैंग्वेज एंड टाइम को हम इससे इंग्लिश यूज़ रहने देते हैं एंड आप चाहे तो चेंज भी कर सकते हैं। तो कीबोर्ड हम चेंज कर लेते हैं जिससे आपके हिसाब से आप सब कुछ चेंज कर सकते हैं। तो बट यहाँ पे हमको कीबोर्ड हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं, जर्मन चूज़ कर लेते हैं सपोज़। तो यहाँ पे हमने जर्मन चूज़ कर लिया है। तो यहाँ पे बाकी कुछ नहीं करना, आपको सीधा यहाँ पे आपको नेक्स्ट प्रेस कर लेना है और आपका कुछ आगे चल जाएगा। तो यहाँ पे अपने को विंडोज़ की जो कि यहाँ पे प्रोडक्ट की है मांगी जा रही है, तो अपने पास कोई विंडोज़ की प्रोडक्ट की फ़िलहाल के लिए नहीं है। सपोज़ अगर आपके पास विंडोज़ की की है तो आप जहाँ पे टाइप कर सकते हैं और नेक्स्ट दबा सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप I don't have a product key पे भी आप टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पे तो हमारे पास नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ पे इस वाले I don't have a product key पे क्लिक कर लेते हैं। या फिर सपोज़ अगर आपके पास है तो आप वो भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास नहीं थी इसलिए हम यहाँ पे आगे बढ़ चुके हैं। एंड यहाँ पे विंडोज़ का भी हमको चूज़ करना है, तो हम यहाँ पे विंडोज़ 11 प्रो को चूज़ कर लेते हैं। आप चाहे तो अलग-अलग विंडोज़ भी चूज़ कर सकते हैं। एक बार आप यहाँ पे विंडोज़ को चूज़ कर लेते हैं तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से देखने को आ रहा है कि हमारे जो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स है वो इस विंडोज़ के लिए अवेलेबल नहीं है। तो इस चीज़ को हमको निकालने के लिए, आई I mean mean, ठीक करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, वापस फर्स्ट से जाना पड़ेगा एंड फर्स्ट से जाने के बाद आपको वहाँ पे अपना रजिस्ट्री फाइल पे चेंज करनी पड़ेगी। तो इसको क्लोज़ कर लेते हैं एंड यहाँ पे अपना कैंसिल हो चुका है। वापस अपना यहाँ पे देख पा रहे हैं विंडोज़ का जो कि वर्चुअल मशीन है हमने पूरा का पूरा बंद करके रीस्टार्ट कर लिया है। तो वापस रीस्टार्ट कर लेते हैं एंड इस पेज पे आने के बाद जैसे कि हम देख पा रहे हैं शिफ्ट प्लस एफ टेन को आपको क्लिक करना पड़ेगा। तो शिफ्ट प्लस एफ टेन पे आप क्लिक कर लेते हैं एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जैसे कि देख पा रहे हो एडमिनिस्ट्रेशन कमांड वाला यहाँ पे डायलॉग बॉक्स खुल जाता है। खुलने के बाद आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा regedit R A G E reg edit. उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस देना है एंड या फिर स्पेस देने के बाद आपको इस वाले से आपका जो भी फाइल्स होंगी अंदर की फाइल्स वो वहाँ पे खुल जाएगी।
तो जैसे कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारी रजिस्ट्री एडिटर खुल चुकी है। तो एक बार आपका यहाँ पे ये खुल जाता है तो आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा अपने रजिस्ट्री फाइल के अंदर, कंप्यूटर के अंदर एच की लोकल मशीन, एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा अपने सिस्टम पे, एंड सिस्टम के बाद आपको यहाँ पे सेटअप्स पे जाना पड़ेगा। तो सेटअप्स पे जाएंगे और यहाँ पे सेटअप पे जाने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा एंड नहीं यहाँ पे आपको की बनानी पड़ेगी। तो हमने यहाँ पे की बना ली है, तो की का नाम आपको रखना पड़ेगा यहाँ पे लैब कन्फिग। तो लैब कन्फिग लिख लेते हैं, L A B C O N F I G. तो ये आपको लिखनी पड़ेगी लैब कन्फिग, एंड यहाँ पे एक फोल्डर बन जाता है। लैब कन्फिग का फोल्डर बनने के बाद आप यहाँ पे नोटिस करो कि साइड पे साइड पे यहाँ पे हमारा डिफ़ॉल्ट लिखा गया है। तो डिफ़ॉल्ट पे आप जैसे यहाँ पे क्लिक करते हो इस वाले साइड पे, तो यहाँ पे आपको एक D word thirty two bit value बनानी पड़ेगी जिसमें लिखना पड़ेगा बायपास TPM चेक। तो ये आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे, एंड इसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद आपको इसको खोलना पड़ेगा एंड यहाँ पे आपको मॉडिफाई करनी पड़ेगी इसको। तो जो वैल्यू डेटा ज़ीरो है यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं, इसको कर लेते हैं वन एंड यहाँ पे कर लेते हैं ओके। तो वैल्यू डेटा को आपको यहाँ पे वन करनी है एंड ओके प्रेस कर लेना है। फिर से एक और आपको डी वर्ड बनानी पड़ेगी एंड डी वर्ड की वापस थर्टी टू बिट वैल्यू यहाँ पे बनाने के बाद इसको आपको रीनेम करना पड़ेगा बाईपास Secure Boot चेक। तो ये दो चीज़ें आपको बनाने पड़ेगी एंड यहाँ पे इसको भी कर लेते हैं हम सेव, एंड इसका भी करना है हमको अपना मॉडिफाई करके वैल्यू चेंज। तो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो है, इसको हमको चेंज करके करना पड़ेगा वन एंड फिर ओके। तो यहाँ पे हमारी बन चुकी है दो फाइल्स और यही दो फाइल्स हमारी अभी बाईपास करने में मदद करने वाली है। तो ये दो फाइल्स बनने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जो वैल्यूज़ बदली थी ज़ीरो वन हो चुकी है एंड ये दो फाइल्स ही हम आ, हमारी आज मदद करने वाली है जो कि अपना TPM है बाईपास करने में। तो इसको कर लेते हैं अभी क्लोज़ एंड इसको भी कर लेते हैं क्लोज़ और अब वापस शुरू कर लेते हैं। सेम मेथड आपको करना पड़ेगा जो जो आपने किया था लास्ट टाइम। तो सेम वहाँ तक करने के बाद हमारा यहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो वापस सेलेक्ट कर लेते हैं अपना यहाँ पे अपना लैंग्वेज जो कि हमको चुनिंदा लैंग्वेज था, तो जर्मन सेलेक्ट कर लेते हैं एंड फिर नेक्स्ट देन इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर लेते हैं एंड यहाँ पे प्रोडक्ट की वाला वापस आ चुका है एंड यहाँ पे आप चाहे तो प्रोडक्ट की डालिए या फिर अगर आपके पास नहीं है तो I don't have a product key लिखिए। तो इस वाले को सेलेक्ट कर लेते हैं एंड सेलेक्ट करने के बाद अपना मनपसंदा या फिर चुनिंदा विंडोज़ ज़रूर चूज़ करें एंड टर्म्स एंड कंडीशंस, तो टर्म्स एंड कंडीशंस को भी एक्सेप्ट कर लेना है एंड करने के बाद आपको प्रेस करना है नेक्स्ट।
तो टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ लेना, उसके बाद एक्सेप्ट कर लेना एंड यहाँ पे नेक्स्ट। फिर आपको यहाँ पे चूज़ करना पड़ेगा किस प्रकार का आपको इंस्टॉलेशन चाहिए। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं कस्टम इंस्टॉल, या फिर ऊपर आप अपग्रेड वाला भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे कस्टम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे एंड यहाँ पे वो दिखा रही है अपने को जो भी हमारी विंडोज़ के अंदर है यहाँ पे स्पेस। तो आप चाहे तो यहाँ पे न्यू भी बना सकते हैं, आपको अगर स्पेस देना होगा तो, बट यहाँ पे हमारा हंड्रेड जी बी स्पेस फुल है, इसलिए हम यहाँ इतना ही रहने देते हैं। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आप चाहे तो इसको एडिट भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे। एंड यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं इंस्टॉलेशन हमारा शुरू हो चुका है। तो ये सब पे टिक्स लगेंगे, टिक्स लगने के बाद आप इसका मतलब है आपका विंडोज़ इंस्टॉल हो चुका है। तो इंतज़ार कर लेते हैं थोड़ा टिक लगने का, सभी के टिक होने के बाद ऑटोमेटिकली अपना विंडोज़ हो जाता है रीस्टार्ट। तो यहाँ पे जैसे कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पे अपना विंडोज़ हो चुका है रीस्टार्ट। एंड रीस्टार्ट के बाद हम यहाँ पे नोटिस करेंगे कि अपना यहाँ पे लोडिंग आ चुका है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे चूज़ करनी पड़ेगी कि आप कौन से कंट्री के हो। तो यूनाइटेड स्टेट्स हम डायरेक्टली चूज़ कर लेते हैं। एंड यूनाइटेड स्टेट चूज़ करने के बाद कीबोर्ड मेथड आपको चूज़ करना पड़ेगा। तो हमने बाहर भी जर्मन यूज़ किया था तो अंदर भी जर्मन पे चले जाते हैं। एंड यहाँ पे हम कर लेते हैं जर्मन को चूज़। तो जर्मन को चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे करना है येस। उसके बाद आप चाहे तो सेकंड कीबोर्ड को स्किप कर सकते हैं। करने के बाद आपको यहाँ पे अपने डिवाइस के लिए नाम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम कोई भी नाम दे सकते हैं। तो यहाँ पे हम दे देते हैं अपने डिवाइस को कोड बाइंड करके नाम। एंड नेक्स्ट प्रेस कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रेस करने के बाद आपको ये सेट डिवाइस किसके लिए बनाना है, तो ये हमारा पर्सनल यूज़ के लिए होने वाला है, तो इसलिए setup for personal use click कर लेते हैं। आप चाहे तो स्कूल वर्क के लिए भी कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे पर्सनल यूज़ के लिए सेटअप कर रहे हैं, इसलिए हम पर्सनल यूज़ के लिए क्लिक कर लेते हैं। करने के बाद ये आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का साइन इन करके पूछा जाएगा। आप चाहे तो साइन इन कर सकते हैं या फिर लॉगिन भी कर आई मीन साइन अप भी कर सकते हैं, बट हमारे पास इंटरनेट अभी सपोज़ फ़िलहाल के लिए अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है और आप चाहे तो लॉगिन नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे साइन इन ऑप्शंस पे भी क्लिक कर सकते हैं। ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑफलाइन अकाउंट पे क्लिक करना पड़ेगा। तो ऑफलाइन अकाउंट पे हम क्लिक कर लेते हैं एंड ऑफलाइन अकाउंट या फिर आप चाहे तो सिक्योरिटी की के साथ भी साइन इन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं ऑफलाइन अकाउंट से।
अब यहाँ पे कुछ माइक्रोसॉफ्ट के बारे में जानकारियाँ दे रखी है, तो यहाँ पे हम फिलहाल के लिए स्किप कर लेते हैं। अब यहाँ पे पूछा गया कि कौन इस कंप्यूटर को यूज़ करने वाला है, तो यहाँ पे हम दे देते हैं अपना नाम, तो आप कोई भी नाम दे सकते हैं अपना। एंड ये अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपको कंप्यूटर को कौन सा पासवर्ड देना है, तो कोई भी आप चाहे तो आसान सा पासवर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको याद रहे, और उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। एंड उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद कंफर्म योर पासवर्ड करके लिखा है, तो यहाँ पे अपने पासवर्ड को आपको कंफर्म करना पड़ेगा जो कि आपका पिछला वाला पासवर्ड था। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी के बारे में भी पूछा जाएगा, तो इसके अंदर भी आप चूज़ कर सकते हैं कोई भी चीज़ें, और यहाँ पे उसका अपने सिक्योरिटी क्वेश्चंस का नाम आंसर लिख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका अगर सपोज़ कभी भी पासवर्ड गुम हो जाता है या फिर आप भूल जाते हो तो आप अपने पासवर्ड को रिकवर कर सकते हो। तो एक बार आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन वाला हो जाए तो यहाँ पे लिखा जाएगा चूज़ प्राइवेसी सेटिंग्स। तो प्राइवेसी सेटिंग्स हम यहाँ पे अपने डिवाइस के लिए चूज़ कर लेते हैं। तो सभी मैं यहाँ पे बंद कर लेता हूँ क्योंकि हमको बहुत प्राइवेसी चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पे बंद कर लेते हैं। एंड आप चाहे तो ऑन भी रहने दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बट बंद करना ज़्यादा अच्छा है अगर आपके पीसी के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो। तो नेक्स्ट उसके बाद एंड यहाँ पे हमारा पीसी थोड़ा सा टाइम लेगा। एंड एक बार अपना पीसी शुरू हो जाए तो हम जैसे कि देख पा रहे हैं अपना विंडोज़ 11 यहाँ पे शुरू हो चुका है। और तो हम जैसे कि देख पा रहे हैं अपना वी एम वर्कस्टेशन बहुत ही अच्छा काम कर रहा है बिना कोई लैग के। तो यहाँ पे हम जैसे ही फुल स्क्रीन करने की कोशिश करते हैं तो आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि अपना यहाँ पे विंडोज़ 11 फुल स्क्रीन नहीं हो रहा है। तो इसको फुल स्क्रीन करने के लिए आपको जाना पड़ेगा प्लेयर्स में। एंड यहाँ पे हमको प्लेयर्स में जाने के बाद अपने मैनेज पे जाना पड़ेगा। उसके बाद वो इंस्टॉल VMware tools पे क्लिक करना पड़ेगा। तो क्लिक करते ही हमारे यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो, जो कि विंडोज़ के अंदर I mean virtual machine के अंदर अपनी फाइल एक्सप्लोरर है, उसके अंदर आ चुकी है एक डीवीडी ड्राइव जो कि यहाँ पे इंस्टॉल करने में हेल्प करेगी अपने वर्चुअल टूल्स को। तो इसको डबल क्लिक कर लेते हैं। डबल क्लिक करते ही हम यहाँ पे नोटिस करेंगे कि हमारा यहाँ पे सेटअप फाइल एक अंदर पड़ा हुआ है, तो उस वाले सेटअप फाइल को हमको यहाँ पे इंस्टॉल भी करना पड़ेगा। तो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं एंड यहाँ पे येस करने के बाद इंस्टॉलेशन शुरू हो चुकी है। और एक बार आपका इंस्टॉलेशन शुरू हो चुका है तो आपको यहाँ पे कंप्लीट को चूज़ करना पड़ेगा एंड अपने आप को यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। सब होने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा समय लगेगा इंस्टॉलेशन के लिए एंड इंस्टॉलेशन के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा फिनिश।
तो यहाँ पे पूछा गया कि अगर आप अपने कंप्यूटर्स को रिस्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे येस प्रेस करें। तो वो इफ़ेक्ट चेंज करने के लिए आपको अपना कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना पड़ेगा, इसलिए हम यहाँ पे येस कर लेते हैं। और जैसे कि हम देख पा रहे हैं रीस्टार्ट हो रहा है अपना कंप्यूटर, तो यहाँ पे वापस खुल चुका है। अब इसको हम चाहे तो फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं, तो फुल स्क्रीन करने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। एंड कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर V M one V M ware के अंदर अपने विंडोज़ को इंस्टॉल।